हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आपके साथ Malware के बारे में। Malware क्या होता है, ये कितने प्रकार का होता है और ये कैसे वर्क करता है, इनके बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये वीडियो जो है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Malware के बारे में काफ़ी सारे जो क्वेश्चंस हैं हमारे जनरली एग्जाम्स में आते हैं, इनको कैसे हैंडल करना है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग पहले जो है जो Types of Malware मैंने आपके सामने अभी अभी लिस्ट में रखे हुए हैं उनकी कंप्लीट थ्योरी देखेंगे, साथ में इनसे रिलेटेड जितने भी multiple-choice questions हैं उनको भी हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। तो इसको वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। तो स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आपने बीएसआई एकेडमी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब दिस चैनल, क्योंकि इस चैनल पर हम लोग जो है कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड जितने भी एग्जामिनेशंस होते हैं, जैसे डीएसएसबी हो, केवीएस हो, ईएमआरएस हो, यूजीसी नेट हो, सेट एग्जाम हो, या फिर नाइलेट्स एग्जाम है, इसरो एग्जाम है, इन सारे एग्जाम की जो प्रिपरेशन है हमारे इस चैनल पर होती है। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, क्योंकि जितना आप लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, उतना हमारी बीएसआई एकेडमी टीम को भी मोटिवेशन मिलता है कि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो जो हैं आपके सामने प्रेजेंट करें। तो जैसा कि आपके सामने जो लिस्ट है, यहाँ पर 14 टाइप के जो Malware हैं उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है इस Malware को वायरस से कंफ्यूज हो जाते हैं। तो वायरस एक अलग एक तरह का सॉफ्टवेयर है, या फिर बोला जाए कि एक तरह का मैलिशियस सॉफ्टवेयर है। तो Types of Malware में जो 14 हैं, जैसे viruses है, ट्रोजन्स है, worms, phishing, ransomware, adware, malvertising, spyware, rootkit, keylogger, bot या फिर botnet, fileless malware, mobile malware और Hybrids Forms जो होती है, कॉम्बिनेशन जो होता है, इनको हम लोग जो है आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। इन सभी में आपस में क्या-क्या डिफरेंस है और क्या-क्या similarities है, इनको भी चेक करेंगे। अब ये जो वीडियो है आज का उन स्टूडेंट्स के लिए या उन कैंडिडेट्स के लिए जो कि डीएसएसबी, ईएमआरएस, केवीएस और एनवीएस की टीजीटी, पीजीटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या फिर यूजीसी नेट एग्जाम के पेपर वन और पेपर टू में जो यूजीसी नेट में ये यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सेट एग्जाम के अंदर भी इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, देन नाइलेट और इसरो, या फिर बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो कि जिनके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कंप्यूटर फंडामेंटल से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, तो सभी स्टूडेंट जो है इस वीडियो को डिटेल में देख सकते हैं। अब एक एक करके हम लोग जो है डिफरेंट Types of Malware जो है, जैसे कि viruses है, ट्रोजन्स है, worms, phishing, ransomware, adware and malvertising, और इसके बाद है हमारे spyware, rootkit, keylogger, bot, botnet या फिर Fileless malware, mobile malware या फिर Hybrids Forms, इनको हम लोग जो है डिटेल में आपके सामने डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लेके चलते हैं आपके सामने जो आप प्रेजेंट कर रहे हैं वायरस के बारे में। तो viruses, जितने भी सारे स्टूडेंट्स हैं इस टर्म को सभी स्टूडेंट ने ज़रूर सुना होगा, देखा होगा, इसके बारे में क्वेश्चंस भी किए होंगे। अब हम लोग देखते हैं कि वायरस का मतलब क्या होता है। तो वायरस की जो Definition है, it is a kind of malicious computer program which when execute replicates itself and inserts in own code. यानी इसका मतलब ये हुआ कि वायरस एक तरह का ऐसा मैलिशियस कंप्यूटर प्रोग्राम है। अब देखिए, ये जितने भी हमारे Malware हैं, ये जो हैं एक तरह के सॉफ्टवेयर होते हैं, या फिर बोला जाए कि सॉफ्टवेयर एक तरह का एक ऐसा हमारे पास एक वर्क होता है, या बोला जाए कि सॉफ्टवेयर एक तरह का ऐसा प्रोग्राम होता है जो कि आपके Operating System के अंदर जो है जब भी हम लोग जो है उस फाइल को एग्जीक्यूट करते हैं या फिर रन करते हैं तो उसको हम लोग जो है सॉफ्टवेयर कहते हैं। ओके, तो वायरस का मतलब ये हो गया कि ये जो वायरस है एक तरह की एक ऐसा मैलिशियस कंप्यूटर प्रोग्राम है, जब भी हम इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को रन करते हैं तो ये वायरस जो है अपने आप जो है फैलना स्टार्ट हो जाता है। जैसे एक तरह का वायरस होता है, वायरस अपने आप से ही रेप्लिकेट स्टार्ट हो जाता है, यानी एक से दो बनते हैं, दो से चार, चार से आठ। इसी तरह से ये जो वायरस है, कंप्यूटर वायरस जो है, ये जो है अपने आप जो है सेल्फ रेप्लिकेटिंग होता है और ये अपना खुद का जो, जो हार्मफुल कोड होता है वो है आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर ऑटोमेटिकली जो है इसको इंसर्ट कर दिया जाता है इस वायरस की हेल्प से। तो वायरस जो है वो दो काम करता है, एक तो ये खुद सेल्फ रेप्लिकेट होता है यानी अपने आप को प्रोड्यूस करता है, और जो इसका हार्मफुल जो कोड होता है उसको आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर इंसर्ट कर देता है। तो इसमें बात यह है कि जब भी हम लोग उस फाइल को एग्जीक्यूट करते हैं जिसके अंदर वो वायरस प्रेजेंट होता है, तभी जो है ये अपनी वर्किंग को स्टार्ट करता है। So when the replication is done, this code infects the other files and program present on your computer system. यानी जब भी हम लोग जो हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम में जब भी इस पर्टिकुलर फाइल्स को रन करते हैं या सॉफ्टवेयर को रन करते हैं, ये वायरस जो है उस फाइल से दूसरी जो सॉफ्टवेयर की जो फाइल्स होती है, दूसरे प्रोग्राम की जो फाइल होती है, उनको भी इन्फेक्ट कर देता है। तो ये जो है काफ़ी सारे ऐसे वायरस होते हैं जो ऑटोमेटिकली जो है अपनी काफ़ी सारी जो कॉपीज बना देते हैं आपके फोल सॉफ्ट आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर। तो उसी तरह से जो है वायरस जो है वही काम करता है। अब इसका जो एग्जाम्पल आपके सामने है क्रीपर और एल्क क्लोनर। तो ये एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं, मैंने खुद ने आ, काफ़ी सारी वेबसाइट को कंसर्न करने के बाद ये सारी जो लिस्ट निकाली है। तो क्रीपर और एल्क क्लोनर जो है, क्लोनर जो है ये एक तरह के वायरस हैं। तो देखिए वायरस का जो मतलब है कि जो जब तक ये रेप्लिकेट नहीं करता, जब तक आप उस सॉफ्टवेयर को या उस प्रोग्राम के अंदर जिसमें वो प्रेजेंट है उसे रन नहीं करते। तो अगर वो फाइल आपके पास रखी हुई है और आपने उसे एग्जीक्यूट नहीं किया है तो कभी भी जो है आपके सिस्टम को हार्म नहीं पहुंचाएगा। बट अगर आपने उसको एग्जीक्यूट कराया तो वो डेफिनेटली आपके कंप्यूटर सिस्टम को हार्म पहुंचाएगा। देन नेक्स्ट आता है Trojan. इसे कुछ काफ़ी सारे स्टूडेंट जो हैं या काफ़ी कैंडिडेट्स जो हैं Trojan हॉर्स भी कहते हैं, काफ़ी सारी वेबसाइट भी इसे Trojan हॉर्स कहती हैं। अब Trojan क्या करता है, ये भी एक तरह का मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है। अब ये जो Trojan है ये लगता है कि एक तरह का, ऐसा लगता है कि ये एक तरह का रिलायबल लेजिटिमेट सॉफ्टवेयर है या फिर प्रोग्राम है, है ना। मतलब एक तरह का आपको लगेगा कि भाई ये जो प्रोग्राम है बहुत लेजिटिमेट है, ये अपना वर्क करता है। जैसे आपने काफ़ी सारी वेबसाइट पर जाके विजिट किया होगा कि आपने उसमें आपके सामने मैसेज आता है कि आपका कंप्यूटर के अंदर काफ़ी सारे वायरस हैं, आप इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को रन कर लो। तो उसमें क्या होता है, वो Trojan होता है। तो Trojan क्या होता है, आपके वेबसाइट से जो है वो या फिर किसी वेबसाइट से या फिर ईमेल से जो है आपके सिस्टम में एंटर करता है। अब वो जो पहले हमने पढ़ा था वायरस, उस वायरस की जो एंट्री है वो उसकी एंट्री काफ़ी सारे हम हम लोग पेन ड्राइव यूज़ करते हैं, तो हार्मफुल पेन ड्राइव यूज़ करते हैं तो वहाँ से वो सिस्टम में आता है। Trojan जो होता है हमारे जो नेटवर्क के अंदर जो हमारे जो पास जो हार्मफुल सब्सटेंस हार्मफुल सॉफ्टवेयर प्रेजेंट होता है वहां से हमारे सिस्टम के अंदर आता है। अब ये जो क्या करता है Trojan, ये क्या करता है हमारे सिस्टम के अंदर डाउनलोड होगा, यानी जब भी हम लोग उस पर्टिकुलर फाइल को एग्जीक्यूट करेंगे, अब वो फाइल जो है आपके नेटवर्क में अवेलेबल, अब वो नेटवर्क इंटरनेट का हो सकता है या फिर आपका जो बहुत सारे स्टूडेंट जो बहुत सारे लोग जो है लोकल एरिया नेटवर्क को भी यूज करते हैं तो वहां से भी आ सकता है। तो जब भी ये सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम डाउनलोड होता है तो जो जिस सिस्टम के अंदर हम इसे एग्जी हम इसको रन करा रहे हैं तो उसका जो पूरा कंट्रोल अपने हाथ में ले लेता है। अब इससे क्या होता है कि अब ये फिर उसके बाद एंटर होने के बाद ये फिर अपनी एक्टिविटी स्टार्ट कर देता है। अब ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, ये आपकी गेमिंग की बहुत सारी वेबसाइट में होता है, आप जो बहुत सारी मोबाइल एप्लीकेशंस को डाउनलोड करते हैं ये वहाँ पे भी प्रेजेंट होता है। इवन काफ़ी सारे ऐसे सॉफ्टवेयर पैचेस होते हैं जहाँ पे ये प्रेजेंट होता है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट वायरस और Trojan दोनों में डिफरेंस नहीं कर पाते हैं। वायरस जो होता है हमारी एक तरह से हमारे खुद की एक तरह से रिलायबल सोर्स से आता है, और Trojan जो है वो भी रिलायबल सोर्स से आता है, पर वो मैक्सिमम जो है आपके नेटवर्क से आता है। यानी आप गेम्स गेम खेलते हैं हम लोग, मोबाइल एप्लीकेशंस, ना जाने कितनी मोबाइल एप्लीकेशंस को हम लोग अपने सॉफ्टवेयर, अपने सिस्टम के अंदर, इवन अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर लेते हैं, तो वहाँ से भी जो है ये आते हैं और इवन सॉफ्टवेयर पैचेस से भी ये आता है। देन अब जो है इस तरह के काफ़ी सारे जो ट्रोजन्स के जो viruses हैं या trojan जो हैं काफ़ी सारे हमारे अटैचमेंट्स में आते हैं, ईमेल के अटैचमेंट्स में आते हैं। आपसे तभी कहा जाता है कि जब भी कोई आपको कोई पर्सन ईमेल भेजे तो उसमें अगर कोई फाइल एग्जीक्यूटेबल फाइल है तो उसको आप डाउनलोड ना करें, है ना। तो इसे हम लोग कहते हैं phishing ईमेल। अब phishing क्या होता है अभी मैं थोड़ी देर में आपको डिस्कस करके बताऊंगा। तो वायरस और trojan में ये दोनों में मेन डिफरेंस है। और trojan जो है लगता है कि भाई ये जो है हमारा एक रिलायबल सॉफ्टवेयर है। अब हम लोग नेक्स्ट करते हैं। अब देखिए इसका एग्जाम्पल है इमोटैट। तो इसका trojan का जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो है इमोटैट।
देन नेक्स्ट हमारे सामने है worms. अब अभी तक हम लोगों ने viruses के बारे में, ट्रोजन्स के बारे में डिस्कस किया। देन worms भी जो है लगभग उसी तरह से वर्क करता है। ये भी जो है आ, हमारे जो भी प्रोग्राम है या फिर जो भी सॉफ्टवेयर है उनकी वल्नरेबिलिटीज को देखता है, उसमें लूप होल को देखता है, या तो ये सॉफ्टवेयर की वल्नरेबिलिटीज के द्वारा जो है स्प्रेड होता है, या फिर इसे हम इसे भी हम लोग जो है phishing attack से एक तरह से अपने सिस्टम के अंदर बुला पाते हैं। अब देखिए phishing attack जो है अभी तक मैंने आपको नहीं बताया कि phishing attack क्या होता है, तो worms के बारे में हम worms के बाद हम लोग phishing attack करेंगे के बारे में बताएंगे। इसके अलावा जो है जब भी हम लोग जो है worms जो है एक तरह से जब हमारे Computer Memory के अंदर इंस्टॉल हो जाता है तो ये पूरी की पूरी कंप्लीट मशीन्स को इन्फेक्ट करना स्टार्ट कर देता है और हमारे कंप्यूटर की मशीन से देन उसके बाद ये हमारे नेटवर्क को भी बहुत ज्यादा हार्म करता है। तो अभी तक वायरस और ट्रोजन्स के बारे में हमने डिस्कस किया था, बट वॉर्म जो है ये थोड़ा सा अलग है क्योंकि जो रिसोर्सेज जो हैं हमारे कंप्यूटर्स के लिए हम लोग जो है यूज करते हैं, वो ये जो वॉर्म है उन रिसोर्सेज को एक तरह से कहीं और इंगेज कर देता है, जिसकी वजह से वो रिसोर्सेज जो हैं हमारे कंप्यूटर को नहीं मिल पाती। तो इसकी वजह से ये क्या करता है कि हमारी जितनी भी जो फाइल्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे सिस्टम के लिए, उन्हें या तो मॉडिफाई कर देता है या फिर उन फाइल्स को ये डिलीट कर देता है। इसके अलावा इसके जो एग्जाम्पल हैं वो है एसक्यूएल स्लैमर और एमएस ब्लास्टर। देन worms के अंदर ही अगर देखा जाए कि जब हम लोग जो हैं एक तरह से किसी भी सॉफ्टवेयर को या फिर कोई ऐसे प्रोग्राम को जो कि रिलायबल नहीं होता है वो हमारे कंप्यूटर के अंदर इंजेक्ट हो जाते हैं, तब ये क्या करते हैं कि ये worms जो हैं अपने आप ही रेप्लिकेट करना स्टार्ट कर देते हैं और हमारी जो रिसोर्सेज हैं, सिस्टम रिसोर्सेज हैं, उनको यूज करना स्टार्ट कर देते हैं। देन हैकर जो होते हैं वो इन worms की हेल्प से हमारे कंप्यूटर के अंदर बैकडोर एंट्री कर लेते हैं और हमारी जितनी भी फाइल्स जो कि हमारे लिए यूजफुल हैं उनको ये ऑटोमेटिकली जो है डिलीट करना स्टार्ट कर देते हैं। अब नेक्स्ट आता है phishing. अब ये जो phishing है, अभी तक हम लोगों ने देखा कि जो trojan है या फिर हमारा worms है, ये phishing के द्वारा जो है हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर एंटर करना स्टार्ट कर देता है। तो ये phishing क्या होता है जरा इसको देख लेते हैं। तो phishing जो है एक तरह का सोशल इंजीनियरिंग अटैक है। अब ये सोशल इंजीनियरिंग अटैक का मतलब ये है कि ये जो हमारी जो कम्युनिटी वेबसाइट्स होती है, जैसे फेसबुक है, ट्विटर है, या फिर हमारे ईमेल्स जो हैं, ये उसकी हेल्प से जो है हमारे सिस्टम के अंदर एंटर करता है। और ये जो है एक तरह का cyber attack जो है, मतलब एक तरह से किसी भी हैकर को या किसी भी जो अनवांटेड नेटवर्क वालों को अगर इकट्ठे एक साथ काफी बड़ा अटैक करना है वेबसाइट यूजर्स को, तो ये जो है उन cyber attack की कैटेगरी में आते हैं। देन इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया कि इसको आप आ, ये जो है ईमेल के थ्रू या फिर टेक्स्ट मैसेजेस या फिर वेब लिंक्स के द्वारा जो है हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर एंटर करते हैं। जैसे आपने बहुत सारे ऐसे मेल देखे होंगे जिनका सोर्सेस के बारे में हमें नहीं पता होता, हम लोग जो है उनको क्लिक कर देते हैं। तो अभी कहा गया है कि इस तरह के ईमेल जिनके बारे में आपको नहीं पता होता है या फिर एक तरह से जिनके बारे में अगर आपको पता है तो जिनके बारे में आपको ज्यादा इतना क्लोजली आपको नहीं पता तो उनको आप क्लिक ना करें। तो यहां पर क्या करते हैं हैकर जो है, कोई एक फाइल्स के अंदर इस तरह की अटैक को जो है वो रखते हैं, तो उसके अंदर उन फाइल्स के अंदर एग्जीक्यूटिबल कोड होता है जो कि हम लोग जो है जाने अनजाने में उसे क्लिक कर देते हैं, जिसकी वजह से ये जो अटैक है हमारे सिस्टम में एंटर हो जाता है। अब इसका इसके एग्जाम्पल है phishing ईमेल या फिर हमारा बहुत सारे जो, या फिर सेशन हाईजैकिंग या फिर फेक वेबसाइट। अब बहुत सारी ऐसी फेक वेबसाइट्स भी होती है जो लगती है एकदम हमारी ओरिजिनल वेबसाइट की तरह है और हमें लगता है कि वो हमारी, जैसे मान के चलिए आपका बैंक अकाउंट है, अब आपने क्या किया, आपके बैंक अकाउंट आपका किसी बहुत फेमस बैंक अकाउंट में मान के चलिए एसबीआई का है, तो एसबीआई की हूबहू एकदम एज टू वेबसाइट कोई ये जो हैकर है वो क्रिएट कर देंगे। वहां क्या करेंगे, आप ईमेल अपना यूजर नेम पासवर्ड डालेंगे तो वो यूजर नेम पासवर्ड डाल से वो ओपन नहीं होगा, बट आपका जो यूजर नेम पासवर्ड जो कि रियल है वो उनके पास पहुंच जाएगा। तो तभी जब कहा गया है कि जब भी आप किसी भी वेबसाइट पर आप अपनी एंट्रीज को फिल करें तो पहले ये सुनिश्चित कर लें कि आप सही वेबसाइट पर अपनी एंट्रीज को डाल रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी फेक वेबसाइट्स होती है जिनके थ्रू जो है बहुत सारे अनवांटेड अटैक्स या फिर बहुत से अनवांटेड मैसेज जो है हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर एंटर हो जाते हैं। देन नेक्स्ट आप नेक्स्ट है इसमें ransomware. अब ransomware नाम से पता चल रहा है, रैंसम माने यानी किसी से मनी की डिमांड करना, जो कि एक तरह से कहते हैं हिंदी में फिरौती, है ना। तो उसी तरह से ransomware भी क्या होता है, यहाँ पर ransomware की हेल्प से ये ransomware जो है ये इंक्रिप्शन एल्गोरिथम पर बेस्ड होता है, जो कि किसी भी यूजर के सिस्टम की फाइल्स को या फिर उसके पूरे होल सिस्टम को इनक्रिप्ट कर देता है। अब जो फाइल्स आपकी बहुत ज्यादा यूजफुल है उनको लोग आपकी जो वो फाइल्स हैं वो किसी अलग फॉर्म में कन्वर्ट हो गई हैं, अब उनको आप यूज करना चाहते हैं बट आप उसे यूज नहीं कर पाते, क्योंकि अब ये क्या पर्सन, ये जो हैकर है या फिर ये कोई पर्सन है, ये क्या कहता है कि आपसे कि अगर अगर आपको अपनी फाइल्स को अगर आप इनक्रिप्ट डिक्रिप्ट करना चाहते हैं तो आप उसे मनी सेंड कीजिए। तो ये इस तरह की जो डिमांड जो है उन हैकर्स के द्वारा की जाती है, जो कि ये खास तौर से इस तरह के जो अटैक्स है वो हाल के समय में काफी होने लगे हैं। तो ये क्या करते हैं, जिस भी कभी पर्टिकुलर कंप्यूटर को टारगेट करते हैं उसके सारे डेटा को एक अपनी इंक्रिप्शन टेक्निक से उसको जो है कन्वर्ट कर देते हैं और एक दूसरी पर्टिकुलर लैंग्वेज के अंदर या फिर पर्टिकुलर कोड के अंदर। अब जब तक फिर ये क्या करते हैं, ये हैकर जो है आपसे मनी की डिमांड करते हैं। तो जब आप इन्हें मनी पहुंचा देते हैं, ये क्या करते हैं आपकी आपको डिक्रिप्शन की की प्रोवाइड करते हैं, बट की कोई गारंटी नहीं है कि आपने पेमेंट के बाद जो आपको डिक्रिप्शन की जो की मिली है वो एकदम ओरिजिनल है। तो इसी वजह से क्या होता है, इस तरह के अटैक जो है हाल के समय में काफी देखने को मिले हैं। इन्हें हम लोग जो है ransomware कहते हैं। फॉर एग्जांपल रॉबिनहुड, रॉबिनहुड इसी तरह का अटैक है कंप्यूटर सिस्टम के अंदर। देन नेक्स्ट आता है Adware. नाम से पता चल रहा है एडवर्टाइजमेंट वेयर, यानी एक तरह के ऐसे एडवर्टाइजमेंट जो कि अनवांटेड होते हैं। तो जब भी आपने देखा है, जब भी आप किसी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो वो आपके ब्राउजर की हेल्प से कुछ कुकीज स्टोर कर देते हैं। तो जब भी आप किसी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो उसके लेफ्ट हैंड साइड पे, राइट हैंड साइड पे अनवांटेड कमर्शियल एडवर्टाइजमेंट आपको देखने को मिलते हैं। तो ये जो Adware है एक तरह के ऐसे सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस होते हैं जो कि ब्राउजर के अंदर आपके ऑटोमेटिकली स्टोर हो जाते हैं। तो जब भी आप किसी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो बहुत सारी जो कमर्शियल एडवर्टाइजमेंट बैनर जो है वो डिस्प्ले होने लगते हैं और जाने अनजाने पे भी आप उन बैनर्स को क्लिक नहीं करना चाहते हैं पर आप क्लिक कर देते हैं और आप उनकी वेबसाइट पे पहुंच जाते हैं। तो इस तरह के Adware जो है ये खा, खास तौर से आपके ब्राउजर लेवल में वर्क करते हैं और ये जो है अब जो है इस समय काफी इसका चलन हो रहा है, क्योंकि जो है आप बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो गूगल एडवर्ड से या किसी भी तरह से मनी कमाते हैं, आ, आपको उसी वेबसाइट पर वो रोटेट कराते रहते हैं। तो इस तरह की जो वेबसाइट्स हैं उनको उनसे आपको बचना और उन वेबसाइट पर विजिट करके आपको कोई भी क्लिक जो है वो नहीं करना है। तो यहाँ पर क्या करते हैं कि यूजर की जो ब्राउजर्स की जो हिस्ट्री होती है उसके अकॉर्डिंग जो है वो वेब पेजेस को बिल्ड कर देते हैं और वहां से जो है प्रोडक्ट के प्रमोशंस को आपकी हेल्प से वो कराते हैं। तो ये जो है खासतौर से आजकल जो है कॉमन है बड़ा, और इसका एग्जाम्पल बेस्ट एग्जाम्पल है फायरवॉल।
देन नेक्स्ट आता है Malvertising. तो Adware और Malvertising इन दोनों में काफी जो है काफी सारे स्टूडेंट जो कंफ्यूज होते हैं। तो Adware जो है वो एक तरह से इलीगल वेबसाइट्स होती हैं, बट Malvertising में क्या होता है कि आपकी जो लीगल वेबसाइट के अंदर जो है ये इसको Malvertising को इंजेक्ट किया जाता है। तो Adware जो है वो यूजर लेवल पे वर्क करता है, Malvertising जो है वो वेबसाइट लेवल पर वर्क करती है। तो यहां पर देखा जाए तो Malvertising जो है कोई पर्टिकुलर वेबसाइट को टारगेट करती है और जब भी कोई यूजर उन वेबसाइट्स को विजिट करता है तब जो है वो जो क्या कहते हैं हैकर है या फिर वो अनवांटेड वेबसाइट्स है वो जो है कॉमन एक कंप्यूटर सिस्टम के अंदर किसी भी यूजर के एंटर करती हैं। तो इसके अंदर अगर देखा जाए तो एक तरह का ये ऐसा अटैक है जिसमें जो हैकर है वो मैलिशियस कोड जो है लेजिटिमेट ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग नेटवर्क के हेल्प से वो जो है उनको एंटर करता है। तो वो वेबसाइट जो कि दिखने जो एकदम लेजिटिमेट होती है, एकदम रियल होती है, उनको जो है टारगेट किया जाता है क्योंकि वहां पे ज्यादा से ज्यादा लोग विजिट करते हैं और जब लोग वहां पर उन वेबसाइट पर विजिट करते हैं तो उन वेबसाइट की हेल्प से जो है ये लोग जो है आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर एंटर करते हैं। ओके, तो यहां पर उन लेजिटिमेट वेबसाइट की हेल्प से आपको एक तरह से वहां से आपको दूसरी वेबसाइट की तरफ जो है लेके जाया जाता है। तो यहां पर ये जो है वेबसाइट लेवल पर वर्क करते हैं Malvertising. देन इसी के अंदर जो इसका एग्जाम्पल है वो है रफ टैग। अब हम लोग जो है Malvertising और Adware दोनों में थोड़ा सा काफी डिफरेंस है, जरा उसको देख लेते हैं। तो Malvertising के अंदर क्या होता है, ये वेबसाइट लेवल पर वर्क करता है, यानी जो वेबसाइट है, जो वेबसाइट के पब्लिशर है, ये उसको टारगेट करते हैं और उसको टारगेट करने से ये क्या करते हैं, पहले वेबसाइट को टारगेट करते हैं। वेबसाइट को टारगेट करने के बाद जो है वो यूजर को उन वेबसाइट पर लेके जाते हैं जो कि इलेजिटिमेट होती है। तो लेजिटिमेट वेबसाइट से इलेजिटिमेट वेबसाइट पे लेके जाने का जो काम होता है वो Malvertising का होता है। बट Adware क्या होता है, इंडिविजुअल यूजर पे वर्क करते हैं और ये इंडिविजुअल यूजर की हिस्ट्री के अकॉर्डिंग उनके ब्राउजर से उनको एक तरह से इलेजिटिमेट वेबसाइट्स पर लेके जाते हैं। इसी तरह से Malvertising जो है एक तरह से आपको देखा जाए malvertising only affects user viewing an infected web page, यानी एक तरह से वेबसाइट से उन इलेजिटिमेट वेबसाइट, लेजिटिमेट वेबसाइट से इलेजिटिमेट वेबसाइट पर लेके जाने का काम जो है Malvertising का है, और जो Adware है वो यूजर के कंप्यूटर लेवल पर वर्क करते हैं। ये दोनों जो है इनमें बेसिक जो है डिफरेंस है। अब स्टूडेंट्स अभी तक हम लोगों ने काफी सारे मैलवेयर्स के बारे में डिस्कस किया। इसके अलावा स्टूडेंट्स हमारे बहुत सारे कंप्यूटर साइंस के कोर्सेज हैं जो कि हमारी बीएसआई एकेडमी के द्वारा ऑफर किए जाते हैं, जिसमें यूजीसी नेट का paper two, SET exam, KVS PGT का कोर्स है, DSSB TGT and PGT course, NIELIT का scientist B and technical assistant A का कोर्स, कोर्स है, ईएमआरएस पीजीटी का कोर्स है, NVS TGT and PGT course, PhD का एंट्रेंस एग्जाम और स्टेट लेवल के कंप्यूटर टीचर के जो कोर्सेज हैं वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। इसके अलावा हमारी बहुत सारे सेट कोर्सेज हैं जो कि हमारी बीएसआई एकेडमी के द्वारा एक तरह से ऑफर किए जाते हैं, जिसमें Chhattisgarh SET, Gujarat SET, Himachal Pradesh SET, Karnataka SET, Maharashtra SET, Uttarakhand SET, Rajasthan SET, Haryana SET, Goa SET और वेस्ट बंगाल सेट जो है ये इनमें से इंपॉर्टेंट है। ओके, तो स्टूडेंट्स अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel and don't forget to like this video and please share this video. Then next हमारे पास आता है
देन नेक्स्ट आता है spyware. अब जो spyware है, जैसे नाम से पता चल रहा है, एक तरह से स्पाई मतलब किसी पर नज़र रखना। तो spyware जो है ये एक तरह का ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर डिवाइस के अंदर एंटर करता है, यूज़र के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन है उस डेटा को गैदर करता है, यूज़र के पासवर्ड, उसके यूज़र नेम और उनको जो है दूसरी थर्ड पार्टी को आपकी सारी इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो मैक्सिमम लेवल पर इसको जो है हैकर जो है यूज़ करते हैं spyware को। तो यूज़र की परमिशन के बिना उसकी सारी इंफॉर्मेशन को किसी थर्ड पार्टी को सेंड कर देना, ये जो है spyware का वर्क होता है। और spyware जो है जितनी भी यूज़र की जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो कब एंटर करता है सिस्टम के अंदर, कौन-कौन सी एक्टिविटी करता है, किन-किन फाइल्स को यूज़ करता है, उन सभी की सारी इंफॉर्मेशन जो है अपनी थर्ड पार्टी लोगों को सेंड कर देता है, यानी हैकर्स को सेंड कर देता है। और इसमें आपके पासवर्ड, आपके एटीएम पिन्स या फिर और भी बहुत सारी पेमेंट इंफॉर्मेशन या फिर बहुत सारे आपके जो मैसेज होते हैं उनको अनस्ट्रक्चर करके यानी इनक्रिप्ट करके आपको थर्ड पार्टी सेट, आपके थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर को सेंड कर दिया जाता है। इसमें जो एग्जांपल है वो है dark hotel. Okay, then next हमारा आता है rootkit. नाम जो आता है rootkit, जो rootkit का जो वर्क है सेम जो है कुछ लेवल तक spyware तक है, जो कि वो ये rootkit भी जो है कंप्यूटर सिस्टम के अंदर एंटर होके यूजर की सारी इंफॉर्मेशंस को उसके गैदर करता है और यूजर को पता भी नहीं होता कि इस तरह का सॉफ्टवेयर या इस तरह का प्रोग्राम जो है उसके कंप्यूटर सिस्टम पे अवेलेबल है। तो इस तरह का जो प्रोग्राम है स्पेशली आपके कंप्यूटर सिस्टम के लिए बनाया जाता है, जो कि कंप्यूटर की जितनी भी अथॉरिटी होती है, उसके जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स होते हैं इस सॉफ्टवेयर को मिल जाते हैं। rootkit नाम से पता चल रहा है, रूट का मतलब होता है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सेस। तो यूजर के प्रेजेंस जो है यूजर को बिल्कुल भी पता नहीं होता कि उसके कंप्यूटर में इस तरह का कोई सॉफ्टवेयर जो है इंस्टॉल कर दिया गया है। अब ये क्या करता है, rootkit क्या करता है, रिमोटली यानी कहीं पर भी कोई पर्सन जो है बहुत दूर हो से भी, यानी काफ़ी मतलब कितनी भी दूर से आपके कंप्यूटर को एक्सेस कर सकता है, आपकी फाइल को एक्सेस कर सकता है, उनको एग्जीक्यूट कर सकता है और जितनी भी चेंजेस है आपकी मशीन्स लेवल पर वो कर सकता है। तो ये जो वर्क होता है वो rootkit का होता है। और rootkit के अंदर जितनी भी आपके जो विक्टिम को बनाया जाता है उस विक्टिम के सारे प्रिविलेज जो हैं, उसके सारे एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स जो होते हैं वो इस rootkit को मिल जाते हैं। तो इवन आप अपने सिस्टम पे बैठे भी नहीं होते तो भी जो है जब भी कोई भी पर्सन जो है जो कि जो, जो कि एक तरह से जिसने जो हैकर है वो आपके सिस्टम को कभी भी ओपन कर सकता है, कभी भी ऑन और लॉग आउट कर सकता है उसमें से, यानी कुल मिलाकर जो है सारी जो प्रिविलेज है अब इस सॉफ्टवेयर को मिल जाती हैं। अब ये जो rootkit है ये भी जो है आपके phishing की हेल्प से या फिर बहुत सारी ऐसी शेयर ड्राइव्स होती हैं जहां पे बहुत सारे इलीगल एक्टिविटी होती है या फिर मैलिशियस अटैचमेंट्स या फिर इलीगल डाउनलोड्स की हेल्प से जो है ये rootkit जो है कंप्यूटर सिस्टम के अंदर एंटर हो जाते हैं। इसमें सबसे बेस्ट एग्जांपल है जैक इलो और जीरो एक्सिस, ये rootkit के बेस्ट एग्जांपल हैं। देन नेक्स्ट आता है इसमें की लॉगर। की लॉगर क्या करता है? की लॉगर जो है एक तरह का ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो कि एल्गो एक ऐसे एल्गोरिथम की हेल्प से आपके पूरे कीबोर्ड को मॉनिटर करता है कि आप क्या-क्या टाइप कर रहे हैं। तो कीबोर्ड को यानी आप जो भी टाइप करते हैं उसकी सारी उसकी सारी हिस्ट्री को वो रिकॉर्ड कर लेता है की लॉगर। और यहाँ पर ये क्या करता है, एक तरह का पूरा की लॉगर जो है आपके पूरे सिस्टम को मॉनिटर करता है। तो ये एक तरह का ये की लॉगर जो है मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर है जो कि आपके जितनी भी टाइप कर रहे हैं आप अपने कीबोर्ड से, उन सभी कीबोर्ड्स को एक आपके पैटर्न को रिमेंबर कर लेता है और उसकी सारी इंफॉर्मेशन को गैदर करता हुआ जाता है। तो ये जो है की लॉगर की हेल्प से होता है। तो इसमें क्या होता है कि जब भी जितने भी आपके इंपॉर्टेंट पासवर्ड हैं, आपका जितना भी इंपॉर्टेंट डेटा है, आपकी सारी बैंकिंग इंफॉर्मेशन, आपके एटीएम पिन या फिर बहुत सारी ऐसी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जो कि आपके लिए बहुत यूजफुल है, वो जो है वो सारी इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड कर लेता है की लॉगर और फिर जो है सारी इंफॉर्मेशन को सेंड कर दिया जाता है दूसरे पर। तो जिसमें सबसे बेस्ट एग्जांपल जो है की लॉगर का वो है ओलंपिक विजन। देन नेक्स्ट आता है bots और या फिर बॉटनेट। तो बॉट जो कि आपने देखा होगा जब भी आप वेबसाइट पे जाते हैं तो बहुत तरह के बॉट वर्क करते हैं। और बॉट क्या होते हैं, एक तरह के
ये सिस्टम प्रोग्राम एक तरह से कंप्यूटर प्रोग्राम्स होते हैं। तो Bots क्या करते हैं, वहां पे Bots को हम लोग क्या करते हैं, वैसे Bots जो है आजकल जो है हम लोग इसके लिए ये एक तरह से लीगल टर्म है, इसको यूज करना पर बहुत सारे ऐसे भी बॉट होते हैं जो कि अनवांटेड होते हैं, जो कि एक तरह से हैकर जो है वो बहुत सारी वेबसाइट्स पर रन करते हैं और काफ़ी सारे Bots को मिलाकर एक वो बॉट नेट बनता है जिसकी फुल फॉर्म है बॉट नेटवर्क। ओके, तो ये एक तरह का बॉट जो है सेल्फ प्रोपोगेटिंग Malware है जो कि एक सेंट्रल लेवल से कनेक्ट होता है। यानी आप सपोज करिए आप एक वेबसाइट को विजिट कर रहे हैं और उस वेबसाइट लेवल पर जो है सेंट्रल पर, सेंट्रल सर्वर पर ये बॉट अवेलेबल है, तो वो क्या करेगा, आपकी बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आपसे ही कलेक्ट करेगा और आपको लगेगा कि आप एक लेजिटिमेट वेबसाइट को अपनी अपनी सारी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, बट होगा क्या, वो बॉट जो है वो इलीगल एक्टिविटी करके आपकी सारी इंफॉर्मेशन जो है आपसे गैदर करेगा। फिर क्या करेगा, ये जो बॉट है काफी तरह के बॉट नेटवर्क क्रिएट कर सकता है, यानी काफी सारे नेटवर्क क्रिएट कर सकता है और नेटवर्क की हेल्प से जो है सारी जो इलीगल एक्टिविटी है वो कर सकता है। देन ये जो बॉट है, bot is a network of bot use to launch the broadly remote control flood of attack. अब ये क्या करेंगे, सारे के सारे बॉट नेट जो हैं एक तरह का ऐसा अटैक करेंगे आपके लेवल पर जो कि आप जो हैं उसको बिल्कुल भी संभल नहीं पाएंगे। अब ये जो अटैक है वो काफ़ी तरह का हो सकता है, वो आपके ईमेल पर अटैक कर सकते हैं, वो आपकी वेबसाइट पर अटैक कर सकते हैं, या फिर बहुत सारे आपके कंप्यूटर सिस्टम पे भी आपकी सारी कंप्यूटर सिस्टम की सारी मेमोरी को अनवांटेड मैसेज से फिल कर सकते हैं, जिसमें इसका बेस्ट एग्जाम्पल है इकोबॉट। देन नेक्स्ट आता है इसमें Fileless malware. तो Fileless malware जो है एक तरह का एक ऐसा Malware है जिसको देखिए जितने भी Malware अभी हमने डिस्कस किए तो उनको कोई फाइल्स चाहिए रेप्लिकेट होने के लिए, बट बहुत सारे Malware अब इस तरह के बन गए हैं कि उनको किसी भी तरह की फाइल सिस्टम को छेड़खानी करे बिना, फाइल सिस्टम को छेड़खानी करे बिना जो है आपके सिस्टम के अंदर एंटर कर सकते हैं। क्योंकि जितने भी अभी तक हम लोगों ने पढ़ा डिस्कस किया वो किसी फाइल के अंदर ही, फाइल के हेल्प से ही जो है वो हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर एंटर होते हैं। अब क्या करते हैं ये सारे के सारे Fileless malware हमारे को एक्सप्लॉइट करते हैं हमारी मेमोरी को, जो कि Operating System के दूसरे सॉफ्टवेयर के लिए यूज है वो खुद जो है उस पर आके बैठ जाते हैं, जिसकी वजह से Operating System की बहुत सारी ऐसी फाइल्स जो होती है जो कि हमा, हमारी हमारे लिए यूजफुल हैं उनको डिलीट कर देते हैं। जैसे रजिस्ट्री की है, ए एफ आई ए पी आई है, या फिर शेड्यूल टास्क होते हैं जो कि अपने समय पे होते हैं, उनकी जो एक्टिविटी है उनको ये रोक देते हैं। अब इसमें सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है एस्ट्रॉट, जो कि एक तरह का Fileless malware कैंपेन है। देन नेक्स्ट इसमें आता है Mobile Malware. अब देखिए जितने भी कंप्यूटर सिस्टम में या लैपटॉप्स में ये सारे
मेलवेयर्स अटैक करते हैं। बट जिस तरह से एंड्रॉयड मोबाइल्स जो हैं हमारी इंडस्ट्री में आ रहे हैं, तो मैक्सिमम सभी लोगों के पास इस समय एंड्रॉयड मोबाइल हैं। तो अब एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर भी बहुत तरह के मेलवेयर्स एंटर हो जाते हैं, जिनको हम लोग Mobile Malware कहते हैं। क्योंकि आजकल जो सभी लोग जो मोबाइल डिवाइस से जो है, सभी के पास मोबाइल डिवाइस है, और एक तरह का ये Mobile Malware एक तरह का अटैक करता है आपके मोबाइल डिवाइसेस को, जिसमें बहुत सारी ऐसी सेंसिटिव इंफॉर्मेशंस जो होती हैं आपके Operating System के बारे में, या फिर बहुत सारी और भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो है दूसरों को पहुंचा देता है। देखिए ये क्यों होती हैं, ये इसलिए होते हैं जब हम लोग जो है अपने मोबाइल पर बहुत तरह की ऐसी ऐप्स को इंस्टॉल कर लेते हैं जिसके अंदर स्पैमिंग होना स्टार्ट हो जाता है, तब जो है Mobile Malware जो है आपके सिस्टम के अंदर, एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर आ जाते हैं। तो इसीलिए कहा गया है कि जब भी आप कोई मोबाइल ऐप को इंस्टॉल करें, उन्हीं मोबाइल ऐप को इंस्टॉल करें जो कि रिलायबल हो, इलीगल एक्टिविटी वाली मोबाइल ऐप को जरूर बिल्कुल भी। और बहुत सारी ऐसी गेमिंग मोबाइल ऐप भी हैं जो कि स्पैमिंग करती हैं। तो ये जो है, ये सारी जो मतलब ये Mobile Malware जो है ये phishing की हेल्प से या फिर बहुत सारे ऐसे डाउनलोड जो हैं जो कि हम लोग एंड्रॉयड मोबाइल पे कर लेते हैं, जैसे गेम्स वाले मोबाइल बच्चे अपने आप ही करते रहते हैं, अपने आप ही डाउनलोड कर लेते हैं बहुत सारे मोबाइल्स की एप्लीकेशन को, तो वहाँ की वहाँ से जो है ये Mobile Malware जो है हमारे एंड्रॉयड मोबाइल्स के अंदर आ जाते हैं, जिसमें बेस्ट एग्जाम्पल है क्रियाटा। देन नेक्स्ट है Hybrids Forms. अब बहुत सारे ऐसे भी आ, देखा जाए कि मेलवेयर हो गए जो कि अभी तक हम लोगों ने एक एक फॉर्म के अंदर डिस्कस किया, बट बहुत सारे ऐसे भी मेलवेयर हैं जो कि हाइब्रिड स्ट्रक्चर में होते हैं, यानी एक नहीं बल्कि दो तीन के कॉम्बिनेशन से बनते हैं, दो तीन के कॉम्बिनेशन मेलवेयर के कॉम्बिनेशन से बनते हैं। जैसे बहुत सारे ऐसे भी हाइब्रिड फॉर्म के मेलवेयर हैं जो कि Trojan, Worms या वायरस के सारे फीचर्स को लेकर बने हैं, उनको हम लोग जो हाइब्रिड फॉर्म कहते हैं। और ये जो है ये भी जो है हमारे कंप्यूटर सिस्टम के कंट्रोलर को लेने के लिए और या फिर हमारी बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को गैदर करने के लिए जो है इनका यूज किया जाता है। अब जैसे बेस्ट एग्जांपल है फॉर एग्जांपल Bots, जो Bots जो क्रिएट होते हैं ये भी हाइब्रिड फॉर्म से ही क्रिएट होते हैं। अब देखिए हम लोगों ने ऑलमोस्ट सारे मेलवेयर पढ़ लिए हैं। अब हम लोग जो है इसके जो इंपॉर्टेंट फीचर है मेलवेयर के, वो भले किसी का भी हो, उनके क्या-क्या इंपॉर्टेंट फीचर है, आप कैसे जानें कि आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर मेलवेयर जो एंटर कर चुका है, उसको हम लोग डिस्कस करते हैं। तो उससे डिस्कस करें इससे पहले स्टूडेंट मैं बता देता हूं कि हमारा व्हाट्सएप नंबर आपके स्क्रीन पर अवेलेबल है, तो हमारे कोर्स से रिलेटेड किसी भी तरह की इंक्वायरी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारा व्हाट्सएप जो नंबर है वो आपके स्क्रीन पर अवेलेबल है। इसके अलावा या फिर हमारी वेबसाइट को भी जाके आप विजिट कर सकते हैं। अब मेलवेयर की जो इंपॉर्टेंट फीचर है, जैसे ये बहुत सारे ऐसा स्टोरेज स्पेस होता है जो कि हम लोग अपने वहां पर अपनी फाइल्स को स्टोर करते हैं, बट वहाँ पर क्या होता है, ये मेलवेयर जो है वो खुद आके वहाँ पे बैठ जाते हैं और जो कि स्टोरेज स्पेस हमें यूज़ करना है, अपने सिस्टम को यूज़ करना है, वो स्टोरेज स्पेस जो है वो कम पड़ जाता है क्योंकि ये मेलवेयर वहाँ पे इंस्टॉल हो जाते हैं। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स जो हैं वो ऑटोमेटिकली ओपन या क्लोज होने लगते हैं जब ये मेलवेयर्स जो है ऑटोमेटिकली जो है इंस्टॉल होते हैं हमारे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर। देन ईमेल या फिर बहुत तरह के ऐसे मैसेज मैसेज हैं जो कि ऑलरेडी जो है हमारे सिस्टम के थ्रू हम ऑटोमेटिकली सेंड कर देते हैं और हमें पता भी नहीं होता हमने ईमेल हमने ईमेल या मैसेज को सेंड कर दिया, क्योंकि ये जो मेलवेयर है ये आपके आपके पासवर्ड, आपके मैसेज का जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर उसे समझ लेते हैं, तो ये ऑटोमेटिकली आपकी तरफ से और आपके बिहाफ पर दूसरों को ईमेल या मैसेज सेंड करना स्टार्ट कर देते हैं। देन इसी के अंदर बहुत सारे ऐसे पॉपअप होते हैं, टूल बार होते हैं या फिर अनवांटेड प्रोग्राम्स होते हैं जो कि स्टोर हो, जा, हो जाते हैं आपके वेब आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर। तो इवन आपने देखा होगा कि जब भी आप किसी वेबसाइट को विजिट कर रहे हैं ऑटोमेटिकली पॉपअप इंस्टॉल हो गया, तो वो पॉपअप जो उस वेबसाइट पर नहीं है, वो पॉपअप जो है आपके कंप्यूटर सिस्टम पर इंस्टॉल हुआ है कि जब भी आप किसी वेबसाइट को विजिट करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली पॉपअप या टूल बार जो है इंस्टॉल हो जाते हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा कि आपकी जो स्क्रीन है वो ऑटोमेटिकली ब्लू या ब्लैक हो जाती है, तो ये जो है आपके मेलवेयर के फीचर हैं, इंपॉर्टेंट फीचर हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, अभी तक हम लोगों ने जितने भी मेलवेयर हैं इनके बारे में डिस्कस किया। अब हम लोग जो है कुछ ऐसे multiple-choice questions डिस्कस करेंगे जो कि आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। So let's start some of the multiple-choice question which are based on these type these topic, यानी आपके मेलवेयर के ऊपर ही है। सो, पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, which of the following statement और या स्टेटमेंट इज और आर ट्रू। इनमें से आपके सामने दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है इनमें से कौन से स्टेटमेंट जो हैं वो करेक्ट हैं। पहला स्टेटमेंट है spyware is a software called which when get downloaded on your computer scan your hard drive for personal information and your internet browsing habit. तो spyware एक तरह का ऐसा सॉफ्टवेयर है, जब उसको डाउनलोड आप कर लेते हैं तो ये आपके कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव को स्कैन करता है और यहाँ से जितनी भी पर्सनल इंफॉर्मेशन है या फिर आपकी जितनी भी ब्राउजिंग हैबिट है उसको जो है ये अपने लिए स्टोर करके रख लेता है। ये जो है spyware होता है। देन rootkit का मतलब है, ट्रू स्टेटमेंट है, rootkits are computer program that are designed by attackers to gain the root और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सेस टू your computer. यानी rootkit एक तरह का ऐसे कंप्यूटर प्रोग्राम है जो कि अटैकर जो है आपकी सिस्टम के रूट पासवर्ड या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सेस अगेन गेन कर लेता है। तो अब आपको बताना है इनमें से कौन से स्टेटमेंट जो हैं वो करेक्ट हैं। तो प्लीज इसको आप क्या करिए, वीडियो को पॉज कीजिएगा और बताइएगा कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। P only, Q only, both P and Q, neither P nor Q. अगर आपको इसमें से आंसर नहीं भी पता है तो जाके वीडियो को विजिट कीजिए दोबारा से, spyware जहां मैंने बताया है, rootkit मैंने बताया है, और वहां पे जाके देखिए कि इसका क्या आंसर है। तो वैसे इसका जो करेक्ट आंसर है, ये दोनों स्टेटमेंट जो हैं ये करेक्ट हैं। तो spyware और rootkit दोनों जो स्टेटमेंट है दोनों करेक्ट हैं, इसलिए करेक्ट आंसर आपके सामने थर्ड है। So please mark third as a correct answer, both P and Q are the correct answer. Then next question, dash is the action of recording the key struck on a keyboard, typically covertly so that the person using the keyboard is unaware that their actions are being monitored. यानी आप इनमें से कौन सा इसका ऑप्शन है जिससे जब भी आप अपने कीबोर्ड को यूज कर रहे हैं तो आपके कीबोर्ड की सारी इंफॉर्मेशन को एक सॉफ्टवेयर जो मॉनिटर कर रहा है या आपके पैटर्न को मॉनिटर कर रहा है और उसकी सारी इंफॉर्मेशन को वो गैदर कर रहा है और वो उन इंफॉर्मेशन को गैदर करके कहीं और पे ट्रांसफर करेगा, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग डिनाइल ऑफ सर्विस कहते हैं, उसे हम लोग एक्सप्लॉइट्स कहते हैं, उसे स्कैम कहते हैं, या फिर उसे हम लोग की लॉगिंग कहते हैं। So please give me your answer. तो अभी हमने देखा था कि जब हम लोगों ने की लॉगर डिस्कस किया था तो की लॉगर जो है आपके जितनी भी कीबोर्ड्स की जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको जो है गैदर करता है और उसको दूसरों को ट्रांसफर करता है। तो इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं की लॉगिंग। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, please mark fourth as a correct answer, key logging. Okay, so please mark fourth as a correct answer. Next question, question number 3, which of the following statement is or are true. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है? पहला स्टेटमेंट है adware is a software that once installed on computer track your internet browsing habits, send your pop-up containing the advertisement related to the sites and topic you have visited. यानी adware एक तरह के ऐसे सॉफ्टवेयर है जो कि आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाते हैं और आपकी जितनी भी इंटरनेट की ब्राउजिंग हैबिट्स है उनको गैदर करते हैं, और जब भी आप किसी भी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो वहां पर वो अपने खुद के जो प्रमोशनल पॉपअप्स होते हैं उनको आप तक पहुंचाते हैं। ये adware के बारे में है। तो क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है, आप बताइएगा। दैट spyware जो है इसलिए बनाए जाते हैं, spyware is designed to exploit a computer user and is a broad term covering the computer viruses, worms, trojan, adware etcetera. तो spyware को इसलिए बनाया गया है कि आपके जितनी भी इंपॉर्टेंट यूजर की जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है उसको गैदर कर सके। और spyware एक तरह से एक ऐसा टर्म है जो उसमें कंप्यूटर viruses, worms या फिर Trojan, Adware सभी लोग शामिल होते हैं। तो देखिए Adware के बारे में जो बोला गया है वो तो स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, बट ये जो क्यू जो बताया गया है spyware जिसको बोला गया है, एक्चुअली में ये Definition जो है वो spyware की नहीं है, वो Definition spyware की नहीं है। वो किसकी Definition है? वो Malware की Definition है, क्योंकि Malware के अंदर आपके कंप्यूटर वायरस भी आ जाते हैं, आपके worms भी आ जाते हैं, Trojan भी आ जाते हैं और Adware भी आ जाते हैं। इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर है केवल पी ओनली है। So please mark P only, that is first is your correct answer. Okay, then next question, question number 4 is which of the following statement is or are true. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? Trojan है और एक वॉर्म है। Trojan के बारे में बोला गया है कि Trojan is a type of program that either pretends to have or is described as having a set of useful or desirable feature but actually containing a damaging code. यानी Trojan जो है एक तरह का ऐसा सॉफ्टवेयर या फिर ऐसा प्रोग्राम होता है जो अपने आप को प्रिटेंड करता है कि उसके पास जो है वो एक तरह से लेजिटिमेट सॉफ्टवेयर है, वो वर्क वो करेगा जिसके लिए आपकी जरूरत है, बट एक्चुअली में इस सॉफ्टवेयर के अंदर या इस प्रोग्राम के अंदर पीछे जो है डैमेजिंग कोड शामिल होता है। ये Definition है Trojan की। Then next इसमें है worms के बारे में। <clears throat> Worms जो है एक तरह का ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो कि सेल्फ रेप्लिकेटिंग होता है और जो जो है आपकी फाइल और सिस्टम को डैमेज कर सकता है, क्योंकि ये जो है आपके रिसोर्सेज को यूज करता है। अब आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। तो देखिए Trojan और वॉर्म दोनों दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे दिए गए हैं, दोनों स्टेटमेंट एकदम करेक्ट हैं, इसलिए please mark third as a correct answer. Both P and Q and both P and Q are the correct answer. So please mark third as a correct answer. Next question, question number fifth. A software that gives full control of a victim computer with full administrative privilege is known as rootkit, spyware, Trojan या फिर keylogger. तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो कि कंप्यूटर प्रोग्राम्स, कंप्यूटर जो भी विक्टिम है या जिसको वो टारगेट कर रहे हैं, उसकी सारी की सारी रूट इंफॉर्मेशन और एडमिनिस्ट्रेटिव प्रिविलेज जो है इनमें से कौन ले लेता है? Rootkit, spyware, Trojan या फिर की लॉगर। तो हमने डिस्कस किया था rootkit के बारे में कि rootkit नाम से पता चल रहा है, रूट आपकी सारी रूट इंफॉर्मेशन ले, ले लेना। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो फर्स्ट है। So please mark first as a correct answer. Okay, so students आज के इस वीडियो में हम लोगों ने देखा बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे और बहुत सारे इंपॉर्टेंट मेलवेयर के बारे में डिस्कस किया। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please subscribe the channel, और हमारा व्हाट्सएप नंबर आपके स्क्रीन पर अवेलेबल है, तो हमारे कोर्सेज से रिलेटेड किसी भी तरह की इंक्वायरी जो है आप हमारे व्हाट्सएप पर कर सकते हैं, तब हम आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। ओके, और इसके अलावा अभी तक आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया, तो please like this video and share this video, कि जितना आप लाइक और शेयर करेंगे उतना ही वीडियो जो है वो पॉपुलर होगा और उतना ही हमें जो आपका जो एक तरह से हमें भी मोटिवेशन मिलेगा कि हम और भी अच्छे अच्छे वीडियो जो है आपके सामने प्रेजेंट करें। ओके, और आपका कोई और भी सवाल है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं, हम जो है डेफिनेटली उसका रिप्लाई आपके लिए बिल्कुल करेंगे, या फिर आप अपने सवालों को व्हाट्सएप तक भी हमें पहुंचा सकते हैं। तो मिलते हैं आपके सामने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.